नमस्कार, आप सभी का और एक बार हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। अभी हम BHED previous year का क्वेश्चन पेपर एनालिसिस करेंगे और इसमें देखेंगे कि सबसे ज़्यादा प्रश्न कहाँ से आता है। तो अभी ध्यान से सुनने का प्रयास कीजिएगा, शुरू करते हैं। हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में लिखा जाने वाला इतिहास ग्रंथ है कौन सा? हिंदी साहित्य का इतिहास। इसका सही आंसर होगा डी, हिंदी साहित्य का इतिहास। विक्टोरिया के शासन में हिंदुस्तान, यह अध्याय किस रचनाकार के इतिहास ग्रंथ का अंग है? इसका सही आंसर होगा बी, ग्रियर्सन, जॉर्ज ग्रियर्सन का है। सत्यवती कथा के रचनाकार कौन है? सत्यवती कथा के रचनाकार हैं ईश्वर दास। महासुखवाद का संबंध किस संप्रदाय से है? महासुखवाद का संबंध जो है बौद्ध धर्म से है। इस तरह डायरेक्ट क्वेश्चन आता है तो आसानी से आप कर सकते हैं, लेकिन अगर कालक्रम के अनुसार सजा कर लिखने वाला आए तो हमें थोड़ा सा इसके प्रति ध्यान देना होगा। निम्न में सूफी रचनाओं को कालक्रम अनुसार सजाइए। ये रचना को कालक्रम के अनुसार सजाना है तो इसका सही आंसर होगा डी, इसके नीचे लिखा गया है। चंदायन तेरह सौ उन्हा तेरह सौ उनासी में, मृगावती पंद्रह सौ एक में, पद्मावत पंद्रह सौ चालीस में और अनुराग बांसुरी सत्रह सौ चौंसठ में। तो ये कालक्रम के अनुसार इसका सही आंसर डी होगा। इसी तरह के प्रश्न आते हैं। भक्ति आंदोलन की जो लहर दक्षिण से आई, उसी ने उत्तर भारत की परिस्थिति के अनुरूप हिंदू मुसलमान दोनों के लिए एक सामान्य भक्ति मार्ग की भी संभावना कुछ लोगों में जगाई। इस कथन के लेखक कौन हैं? रामचंद्र शुक्ल जी। तो कथन संबंधित प्रश्न भी पाँच मार्क के पूछे जाते हैं, तो इसके प्रति भी हमें ध्यान देना होगा कि कौन सा कथन किसके द्वारा कहा गया है। इसमें से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? पार्वती मंगल, रामचरित मानस और कृष्ण गीतावली तुलसीदास की रचना है, लेकिन रामचंद्रिका नहीं है। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस शहर में हुई थी? कोलकाता में। निम्न रचनाकारों का सही काल क्रम निर्धारित कीजिए। यहाँ पे रचनाकार का पूछा गया है, यानी हमें उनका जन्म भी याद रखना होगा कि किस वर्ष में जन्म लिए थे। श्रीधर पाठक अठारह सौ उनसठ में, मैथिली शरण गुप्त जी अठारह सौ छियासठ में, सुभद्रा कुमारी चौहान जी उन्नीस सौ चार में और नागार्जुन उन्नीस सौ ग्यारह में। इसका सही आंसर होगा ए, कालक्रम के अनुसार रचनाकारों का सही क्रम है ये। इसका सही आंसर होगा ए।
महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन किस वर्ष से प्रारंभ किया था? 1903 ईस्वी में। नागरी प्रचारिणी सभा से छपने वाली पुस्तक कबीर ग्रंथावली के संपादक हैं बाबू श्याम सुंदर दास जी हैं। निम्न में से कौन अष्टछाप के कवि नहीं हैं? अष्टछाप के कवि सूरदास, कृष्णदास, नंददास हैं, लेकिन रामदास नहीं है। इनमें से कौन सी कविता निराला की नहीं है? भिक्षुक, जूही की कली और बादल राग है, लेकिन अंधेरे में कविता उनकी नहीं है। वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान, निकलकर आंखों से चुपचाप वही होगी कविता अनजान। ये पंक्ति किस कवि के द्वारा रचित है? इसका सही आंसर होगा बी, सुमित्रा नंदन पंत। और एक बात है दोस्तों कि ये जो कथन है कविता से दी जाती है पंक्तियाँ, इससे भी प्रश्न आते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। तो कुल मिलाकर कथन संबंधित प्रश्न और पंक्तियाँ संबंधित किस कवि के द्वारा रचित है, पांच प्रश्न आते हैं, तो इस पर भी हमें थोड़ा ध्यान देना होगा। और है, इस पार प्रिय मधु है तुम हो, उस पार न जाने क्या होगा, इस पंक्तियों के रचनाकार कौन है? हरिवंश राय बच्चन। देखिए अभी तक यानी पंक्ति के संबंधित दो प्रश्न आ चुके हैं, तो और भी इसी तरह प्रश्न आते हैं, तो इसीलिए प्रश्न पत्र को आप ध्यान से अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा और आपको पता चल जाएगा कि प्रश्न कहाँ से और कैसे आता है। तो इस तरीके से पढ़ने से सबसे आसान तरीका, कम समय में हम आसानी से entrance clear कर सकते हैं। रामचरितमानस के निम्न अध्यायों का सही क्रम निर्धारित कीजिए। तो इसका सही आंसर होगा बी, बालकांड, अयोध्या कांड, सुंदरकांड, उत्तरकांड। इस तरह के सही क्रम निर्धारित है। बालकांड, अयोध्या कांड, उसके बाद आता है किष्किंधा कांड आता है, सुंदरकांड, उत्तरकांड, और भी बीच में दो है। इनमें इनमें से कौन सी कहानी प्रेमचंद की नहीं है? शतरंज के खिलाड़ी है, नया विवाह कफन है, लेकिन ममता कहानी प्रेमचंद जी की नहीं है। इनमें से कौन सा निबंध रामचंद्र शुक्ल का नहीं है? अशोक, अशोक के फूल। तो इस तरह के आसान से आसान प्रश्न भी आते हैं, लेकिन हमें कठिन प्रश्न की ओर भी ध्यान देना होगा क्योंकि माइनस मार्किंग भी होता है। गुप्त जी वास्तव में सामंजस्यवादी कवि हैं, प्रतिक्रिया का प्रदर्शन करने वाले अथवा मद में झूमने वाले कवि नहीं हैं। यह उक्ति किसकी है? यह उक्ति रामचंद्र शुक्ल जी की है। देखिए कौन से विद्वान, किन विद्वान के बारे में आलोचना किए हैं, ये पंक्ति भी आते हैं। तो पंक्ति संबंधित कविता के पंक्ति संबंधित ये सभी पाँच मार्क्स के प्रश्न जरूर ही आते हैं, तो इसे हमें ध्यान देना चाहिए। कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास। इन पंक्तियों के कवि कौन हैं? सही आंसर होगा नागार्जुन। तो अभी तक आपने देखा होगा कि पांच प्रश्न कुल मिला के इस तरह आ चुके हैं। इसीलिए मैं सोचता हूँ कि आप अच्छे से इस वीडियो को सुने। मैं जो भी वीडियो अभी लाऊंगा आप अच्छे से सुनने का प्रयास कीजिएगा, ताकि आपको पता चल सके और कम समय में आप आसानी से कैसे entrance clear कर दें। और ये जो है अनुच्छेद है 61 से 65 प्रश्न के अंदर, तो आप लोग ये आसानी से कर लेंगे। फिर है उसके बाद देखिए ये 65 तक है अनुच्छेद का, ये 66 का है, किसका प्रयोग समवर्गीय पंचम वर्ण के बदले भी होता है? किसका प्रयोग होता है? अनुस्वार का प्रयोग। जैसे कि मान लीजिए गंगा लिखते हैं, गंगा, तो यहाँ पे क ख ग घ अंग, तो अंग का प्रयोग हम लोग अनुस्वार के रूप में किए। चंचल, तो चंचल जो है न्य का प्रयोग अनुस्वार के रूप में हुआ। गंगा, चंचल, बंद, ऐसे। तो समवर्गीय पंचम वर्ग के बदले हम किसका प्रयोग करते हैं? अनुस्वार का प्रयोग कर लेते हैं। आ क्या क्या है? तो इसका सही आंसर होगा ए, कंठ, दीर्घ, पश्च, विवृत और अवृत्तमुखी। पवित्र का संधि विच्छेद क्या है? पवित्र का संधि विच्छेद होगा पो प्लस इत्र, पवित्र। कौन से वर्ण कभी शब्द के आरंभ में नहीं आते हैं? ये डी होगा इसका आंसर, ड और न्य, क्योंकि न सी नंबर देखिए, न आता है, ड भी आता है, म भी आता है, तो ये दोनों जो शब्द हैं वर्ण कभी शब्द के आरंभ में नहीं आते हैं। ड नंबर, डी नंबर। नरसिंह कौन सा समास है? इसका सही आंसर होगा उपमित कर्मधारय तत्पुरुष। और एक बात बता दूं दोस्तों कि ये जो जितने भी प्रश्न आ रहे हैं यानी ग्रामर में, इसके लिए भी किताब है, तो मैं उस किताब से आप सभी के लिए प्रश्न बना के, जैसे प्रश्न आता है मैं यूट्यूब पे डालूंगा, तो आप लोगों से ध्यान से सुनने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि मैं जब परीक्षा दे के आया तो देखा था कि प्रश्न पत्र जो है इसी बुक से ही बनाया गया था, तो मैं एनालिसिस किया था इसीलिए। दैनिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? दैनिक शब्द में एक प्रत्यय है, इसका सही आंसर होगा बी, एक।
कौन नित्य पुल्लिंग शब्द है? नित्य पुल्लिंग, देखिए इसका सही आंसर खरगोश होगा, क्योंकि मछली जल की रानी होती है, भैंस काली होती है, चिड़िया चहचहाती है। तो अगर हमें जब यानी पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में शब्द चुनने में कुछ असुविधा होती है तो हमें वाक्य में उसको प्रयुक्त कर लेना चाहिए, हमें पता चल जाता है। और अंतिम है, इनमें से कौन सी भाववाचक संज्ञा अव्यय से बनाई गई है? अव्यय से बनाई गई भाववाचक संज्ञा, जैसे मानवता, ये तो संज्ञा से बनाई गई है भाववाचक संज्ञा। निकटता, ये जो अव्यय है, निकट से ता प्रत्यय जोड़ करके इसमें भाववाचक संज्ञा बनाई गई है। अपना तो इसमें जो है सर्वनाम है। सुंदरता, ये विशेषण से बनाई गई है, सुंदर प्लस ता, तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों बी, क्योंकि निकट जो है अव्यय है और इसमें ता प्रत्यय जोड़ करके भाववाचक संज्ञा बनाई गई है। चाकू का बहुवचन रूप क्या होगा? चाकू ही होगा, सी। तुम्हें मेरी शुभकामनाएं, कारक की पहचान कीजिए, इसका सही आंसर होगा डी, संप्रदान कारक। ये भी मैं जो बुक से पढ़ा था उसी बुक से ही प्रश्न आए हैं। थोड़ा सा उदाहरण जो है हमें खुद भी बनाना पड़ता है, लेकिन प्रश्न जो है उसी बुक से बनाए जाते हैं। थोड़ा बहुत मैं एनालिसिस मतलब करने के बाद मुझे पता चला, तो इसीलिए आप लोग कोई भी वीडियो डालूं तो इग्नोर नहीं कीजिएगा। चिड़िया चहचहा उठी वाक्य में प्रयुक्त धातु रूप क्या है? अनुकरणात्मक धातु। ए, अनुकरणात्मक धातु से कहते हैं जो कि अनुकरण, आवाज़ से अनुकरण करके बनाई गई हो, जैसे चिड़िया की आवाज़ से, तो चिड़िया की आवाज़ से बनाई गई है, इसीलिए इसे अनुकरणात्मक धातु कहते हैं। चिड़िया चहचहा उठी, चहचहाना एक आवाज़ है, इसीलिए इसे कहते हैं अनुकरणात्मक धातु। संभवतः वह पढ़े, वाक्य में काल की पहचान कीजिए। संभवतः यानी संभावना है, वह पढ़े कि वह पढ़ेगा यानी भविष्य में ही होगा, संभाव्य भविष्य काल, इसका सही आंसर बी होगा। संतोष से बढ़कर सुख नहीं किस प्रकार का वाक्य है? संतोष से बढ़कर सुख नहीं, ये वाक्य जो है सरल वाक्य है। अंग अंग ढीला होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? बहुत थक जाना, अर्थात हमारा अंग अंग ढीला हो जाता है, हम और चल नहीं पाते हैं, यानी बहुत थक जाना। पाँव जमीन पर ना पड़ना, इसका अर्थ क्या है? अधिक खुशी या घमंड होना। जब पाँव जमीन पर ना पड़े इसका मतलब हम उछल कूदते हैं, तो उछलते हैं तो अधिक खुशी, यानी हम आसमान की ओर जाते हैं, पाँव जमीन पर नहीं पड़ता, इसका अर्थ है अधिक खुशी या घमंड होना। तो ये प्रश्न यहीं तक समाप्त हुआ।
और आप अगर हिंदी साहित्य का इतिहास से भी अच्छा मार्क ला लेते हैं 40 मार्क, तो आप 20 मार्क जो उड़िया में निश्चित रूप से ले आएंगे। कट ऑफ टोटल जाता है दोस्तों 55, 56, 60 के अंदर ही रहता है, ज़्यादा नहीं जाता। आप अगर हिंदी साहित्य का इतिहास में अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो आप आसानी से entrance clear कर पाएंगे। तो इसी तरह अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि अभी मैं आप सभी के लिए क्वेश्चन पेपर एनालिसिस करूंगा, पीजी के लिए भी और BHED के लिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया। अब अगले वीडियो में मिलते हैं नए वीडियो के साथ।